तो किस आज हम लोग जानेंगे एक तगड़ा सा कैरेक्टर कॉम्बिनेशन जो कि एक स्नाइपर प्लेयर को यूज़ करना चाहिए। अब देखो इस वाली वीडियो के अंदर मैंने बताया था नेडर के लिए एक तगड़ा सा कॉम्बिनेशन जो कि आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। तो आज हम लोग जानेंगे एक स्नाइपर के लिए तगड़ा सा कॉम्बिनेशन, ठीक है। अब देखो आपको पता होगा कि एक स्नाइपर जो होता है भाई वो काफ़ी तगड़ा प्लेयर होता है। एक टीम के अंदर एक स्नाइपर प्लेयर तो होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपके टीम का जो स्नाइपर है वो एकदम तगड़ा है तो भाई समझो आपका टीम एकदम ओपी है। अब देखो यार वैसे तो स्नाइपर प्लेयर बनने के लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है, लेकिन गैस कहीं ना कहीं जो कैरेक्टर स्किल होता है वो भी काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है। आपको पता होगा कि Free Fire जो है भाई उसके अंदर कैरेक्टर की जो एबिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलो गैस जानते हैं एक तगड़ा सा कैरेक्टर कॉम्बिनेशन जो कि एक स्नाइपर प्लेयर के लिए काफ़ी सही रहेगा।
चल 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 चल।
ओके सो गाइस यहाँ पे जो सबसे पहला कैरेक्टर आपको यूज़ करना है वो है अपना टकला कैरेक्टर, बोले तो राफेल, जो कि एक स्नाइपर के लिए बेसिक सा कैरेक्टर है, क्योंकि इसके अंदर बेसिकली आपको दो फायदे मिल जाते हैं। एक तो ये कि अगर आप इसको यूज़ करते हो तो आपके पास पैदाइशी साइलेंसर होगा, मतलब कि आपको अपने स्नाइपर में साइलेंसर लगाने की जरूरत नहीं है, वो ऑटोमेटिक से साइलेंसर की तरह काम करेगा, ठीक है, जो कि काफ़ी ज़्यादा जरूरी होता है। इसके अलावा एक स्नाइपर प्लेयर के साथ एक खराबी होता है कि उनको जो है भाई किल नहीं मिल पाता है, क्योंकि अक्सर वो जो है लॉन्ग रेंज में ही फाइट लेते हैं, शॉर्ट रेंज में बहुत कम फाइट लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इसका काम क्या है कि अगर आप किसी एनिमी को नॉक करते हो तो उसका जो हेल्थ है वो बहुत जल्दी घटता है, जिससे कि आपको किल मिलने के चांस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ये सबसे बड़ा फायदा होता है। तो एक स्नाइपर प्लेयर को ये वाला जरूर से यूज़ करना चाहिए। अब गाइस यहाँ पे दूसरे स्लॉट में आपको यूज़ करना है एक्टिव स्किल, जो कि बहुत ही जरूरी है। एंड देखो एक्टिव स्किल में मैं आपको बताऊंगा तीन कैरेक्टर, तीनों में से कोई भी आप यूज़ कर सकते हो। लेकिन गाइस यहाँ पे जो सबसे अच्छा और सबसे तगड़ा है वो है गाइस यहाँ पे अपना आयरिस कैरेक्टर। एक स्नाइपर के लिए भाई ये वाला जो कैरेक्टर है सबसे ओपी है, क्योंकि देखो इसका काम क्या है कि जब आप इसके स्किल को यूज़ करते हो, पहली चीज़ तो ये कि ये जो है एनिमी पे मार्क बना देता है जैसे आप लोग फायरिंग करोगे, ठीक है। एंड इसके बाद भी क्या है कि जिस पे भी मार्क बना हुआ है उसको जो है आप लोग ग्लोबल के आर पार मार सकते हो। अब चाहे आपके पास एम ए टू भी हो या फिर ए डब्ल्यू एम हो, कुछ भी हो चलेगा, ठीक है। एंड गाइस मजे की बात तो ये है कि अगर एनिमी अपने सामने अपने आगे पांच ग्लूवल लगा के है तो भी आप जो है उसको आर पार मार सकते हो, जो कि भाई सबसे ओपी चीज। यहाँ पे जो आयरिस है वो सबसे तगड़ा है, लेकिन भाई इसको यूज़ करना उतना भी इजी नहीं है जितना कि दिख रहा है। इसमें थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तभी जाके आप लोग इसको अच्छे से यूज़ कर पाओगे, ठीक है। अब गाइस यहाँ पे देखो आप चाहो तो आयरिस की जगह पे यूज़ कर सकते हो अपना स्काइलर। इसके बारे में आपको पता होगा कि ये जो है ग्लूवल को सीधा फोड़ देता है, चाहे नैरी हो या फिर कुछ भी हो। तो इससे क्या होगा कि जब ग्लूवल फोड़ेगा तो आप तो मार ही सकते हो, साथ ही जो आपके टीममेट्स होंगे वो भी एनिमी को मार सकते हैं जिसको आप लोग डैमेज दोगे, ठीक है। आयरिस में क्या है कि सिर्फ आप ही मार सकते हो क्योंकि आपके पास वो कैरेक्टर है, लेकिन इसमें क्या है कि आपके टीममेट भी आपको सपोर्ट कर सकते हैं। बट यहाँ पे खराबी क्या है कि स्केलर जो है एक पूरा एरिया बना देता है, वहीं पे ग्लोबल फोड़ता है, और जो चला के एनिमी होता है वो क्या करता है भाई, वहाँ से थोड़ा सा हट करके वॉल लगाता है, कवर लेता है, तो ये थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, इसलिए मैंने बोला आयरिस जो है वो सबसे तगड़ा है, ठीक है। अब आप चाहो तो इसके अलावा कैसे यूज़ कर सकते हो अपना तासुया भी, जो कि सीएस में तो आपको हेल्प करेगा, लेकिन मेरे हिसाब से फुल मैप में के अंदर जो तासुया का स्नाइपर प्लेयर के लिए उतना कोई काम का नहीं है।
आगे बोलना।
मैं नहीं बताऊँगा।
ए बताना बताना बता भाई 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 मेरा।
इसके बाद गाइस यहाँ पे तीसरे स्लॉट में आपको हमेशा यूज़ करना है मोको। अब देखो मोको के बारे में आपको पता है कि जिसको भी आप डैमेज दोगे 150 दोगे तो उसके ऊपर जो है मार्क बना देता है, जिससे कि उसका लोकेशन आपको पता चलेगा कि वो कौन से ग्लोबल के पीछे है, किधर वो भाग रहा है, ठीक है। इससे क्या होगा कि एम भी यूज़ करने में आपको काफ़ी ज़्यादा इजी होता है, जहाँ पे भी मार्क बना हुआ है वहाँ पे एम भी आप लगा के ग्लोबल के आर पर एनिमी को नॉक कर सकते हो। इसके अलावा क्या होता है कि अगर मोको बना हुआ है तो जो आपके टीममेट को भी दिखता है, तो आपका टीममेट उसके आसपास होगा तो वो ईजिली रश कर देगा, क्योंकि वो ऑलरेडी डैमेज है तो इसलिए उसको रश करके मार सकता है। तो ये एक काफ़ी अच्छा होता है, आपके टीममेट को भी ये सपोर्ट करता है, मोको यूज़ ज़रूर से करना चाहिए। इसके बाद कैसे यहाँ पे जो नंबर फोर वाला स्लॉट है, इसके लिए मैं आपको बताऊंगा दो तीन कैरेक्टर जो कि आप अपने हिसाब से देख के यूज़ कर लेना। सबसे पहले चीज़ तो कि अगर आप एकदम न्यू प्लेयर हो, मतलब कि पहले आप उतना स्नाइपर यूज़ नहीं करते थे, लेकिन अब जो है आप लोग स्नाइपर प्लेयर बनने का ट्राई कर रहे हो, तो भाई ये जो फीमेल कैरेक्टर है लौरा कैरेक्टर, आपको ये यूज़ करना चाहिए, क्योंकि ये जो है आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। अब देखो आपको पता होगा कि स्नाइपर का जो गोली हो, होता है वो एनिमी पे ऑटो कनेक्ट नहीं होता है, वो हमें खुद से एम बना के मारना पड़ता है, ठीक है। अब देखो इसका सबसे अच्छा तरीका तो ये है कि आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे आपका एम जो है उतना परफेक्ट होगा। लेकिन गैस यहाँ पे अगर आप यूज़ करते हो ये वाला कैरेक्टर, तो ये जो है आपके एक्यूरेसी को 50% इंक्रीज करता है, जिससे कि स्टार्टिंग के टाइम में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगा, ठीक है। एंड जब आपका बोले तो अच्छा खासा एम बनाना आ जाए, आप लोग अच्छे से कनेक्ट करना शुरू कर दो, तो फिर आप चाहो तो इसको छोड़ सकते हो। एंड इसके जगह पे आप यूज़ कर सकते हो अपना मारो कैरेक्टर, क्योंकि मारो कैरेक्टर का काम क्या है कि लॉन्ग रेंज से जब आप लोग एनिमी को डैमेज दोगे तो आपका जो डैमेज है उसको बढ़ा देता है, ठीक है। जिससे कि स्नाइपर का मतलब कि ए डब्ल्यू एम का जो बॉडी शॉट पड़ता है 150, उसकी जगह पे यहाँ पे करीब 170 180 के आसपास पड़ता है, ठीक है, जो कि इसकी एबिलिटी है एंड काफ़ी ओपी एबिलिटी है फुल मैप के लिए, तो काफ़ी तगड़ा है। तो मैं आपको बोलूँगा अगर आप न्यू प्लेयर हो तो आप ये फीमेल वाला यूज़ करो, नहीं तो आप जो है मारो यूज़ करो, ठीक है। बाकी इसके अलावा अगर आप सीएस खेल रहे हो तो आप यूज़ कर सकते हो कोई भी शील्ड वाला कैरेक्टर, या फिर आप ऑथो भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि ऑथो का काम है जब आप किसी एनिमी को नॉक करोगे तो बाकी का जो तीन टीममेट होगा उसके आसपास उसके ऊपर मार्क बना देगा एंड उसका मूवमेंट स्पीड को भी स्लो करता है। तो ये वाला भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा, लेकिन वो जो है सीएस में ही ज़्यादा हेल्प करेगा, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे फोर्थ स्लॉट में मैं आपको बोलूँगा आप लोग मारो ही यूज़ करो, लेकिन अगर आप नए प्लेयर हो तो आप लोग ये सब भी यूज़ कर सकते हो, ओके।
ओके।
तो किस यहाँ पे Character Skill Combination तो मैंने आपको बता दिया, एक बार आप लोग मेरा भी देख सकते हो। मेरा जो राफेल, आयरिस एंड जो मोको है ये तीन हमेशा परमानेंट रहता है। लास्ट वाले में मैं मारो यूज़ करता हूँ, लेकिन कभी कस्टम या फिर सीएस हो रहा तो वहाँ पे चेंज करके कोई और लगा लेता हूँ, जो कि मैंने आपको बता रखा है, ठीक है। तो ये तो गैस यहाँ पे हो गया कैरेक्टर स्किल। अब गैस यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ एक दो सेटिंग। जैसे गैस यहाँ पे जो लेफ्ट फायर बटन है आप लोग उसको यूज़ करो, उसको ऑलवेज पे रखो एंड उसको यूज़ किया करो। इसके अलावा होल्ड फायर टू स्कोप को भी ऑन कर लो। ये कुछ बेसिक सेटिंग है जो कि मैं आपको बता रहा हूँ। इसके अलावा और भी काफ़ी सारे ट्रिक वगैरह होते हैं जो कि हम लोग किसी और वीडियो में जानेंगे, ठीक है। इसके अलावा किसी यहाँ पे देखो एक होता है क्विक वेपन स्विच, इस, इस वाली सेटिंग को ऑन करो एंड ये जो बटन होता है ना भाई, इसी को यूज़ करने का ट्राई करो। इसी से जो है डबल स्नाइपर को स्विच करने का ट्राई करो, ठीक है। अपने हिसाब से ही एक अच्छा सा कस्टम हुड सेट करो स्नाइपर के लिए, जिससे कि आप लोग फास्ट गन को स्विच कर पाओ, अच्छे से एम बना पाओ। अपने हिसाब से ही करना, ठीक है, किसी का कॉपी वगैरह मत करना। एंड भाई स्नाइपर के लिए सबसे अच्छी चीज़ है कि जितना ज़्यादा हो सके उतना प्रैक्टिस करो। मैं खुद भाई अभी प्रैक्टिस ही कर रहा हूँ एंड जितना प्रैक्टिस होगा उतना ओपी आप लोग चला पाओगे, ठीक है। बाकी गैस किसी वीडियो में हम लोग और भी अच्छे जानेंगे अगर आप लोग बोलोगे तो। एंड आई होप कि गैस ये वीडियो आपको पसंद आया हो। अगर आपको वीडियो वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल पर न्यू है सब्सक्राइब करें। सो आज से मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टाटा, टेक केयर।